जय श्री कृष्णा दोस्तों, BSSharmafamily में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको भौमप्रदोष व्रत यानी मंगल प्रदोष व्रत की व्रत कथा सुना रही हूँ। आप सभी जानते हैं कि प्रदोष व्रत सभी सुखों को देने वाला है। यह प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन प्रदोष व्रत किया जाता है। इस दिन सूर्यास्त से पहले स्नान करके श्वेत वस्त्र धारण करने चाहिए और सुहागिन स्त्री को कोई भी रंग के वस्त्र धारण कर सकती है और विभिन्न पुष्पों से, चंदन से, पंचामृत द्वारा भगवान शिव जी का और पार्वती जी का पूजन करना चाहिए। पूजा के समय एकाग्र रहना चाहिए और शिव पार्वती का ध्यान करना चाहिए। मान्यता है कि एक वर्ष तक लगातार यह व्रत करने से मनुष्य के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। प्रदोष व्रत का महात्म्य। प्रदोष अथवा त्रयोदशी का व्रत मनुष्य को संतोषी व सुखी बनाता है। इस व्रत से संपूर्ण पापों का नाश होता है। इस व्रत के प्रभाव से विधवा स्त्री अधर्म से दूर रहती है और विवाहित स्त्रियों का सुहाग अटल रहता है। जिन भी दंपतियों को संतान सुख नहीं है, उन्हें संतान की प्राप्ति होती है। सूत जी के कथन अनुसार त्रयोदशी का व्रत करने वाले को सौ गाय दान करने के फल के बराबर पुण्य की प्राप्ति होती है। अब इसकी व्रत कथा सुना रहे हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सूत जी बताते हैं, मंगल त्रयोदशी प्रदोष व्रत व्याधियों का नाश करता है, ऋण से मुक्ति प्रदान करता है और सुख शांति की प्राप्ति होती है। बोलो गौरी शंकर भगवान की जय। एक नगर में एक वृद्धा निवास करती थी। उसके मंगलिया नाम का एक पुत्र था। वृद्धा की हनुमान जी पर गहरी आस्था थी। वह प्रत्येक मंगलवार को नियम पूर्वक व्रत रखकर हनुमान जी की आराधना करती थी। उस दिन वह ना तो घर लीपती थी और ना ही मिट्टी खोदती थी। वृद्धा को व्रत करते हुए बहुत समय बीत गया। एक बार हनुमान जी ने उसकी श्रद्धा की परीक्षा लेने की सोची। हनुमान जी साधु का वेश धारण कर वहां गए और पुकारने लगे कि है कोई हनुमान जी का भक्त जो हमारी इच्छा पूरी कर सके। पुकार सुनकर वृद्धा बाहर आई और बोली, आज्ञा महाराज। साधु वेशधारी हनुमान जी बोले, मैं भूखा हूँ, भोजन करूँगा, तू थोड़ी जमीन लीप दे। वृद्धा दुविधा में पड़ गई, अतः हाथ जोड़कर बोली, महाराज, लीपने और मिट्टी खोदने के अतिरिक्त आप कोई दूसरी आज्ञा दे, मैं अवश्य ही पूर्ण करूंगी। साधु ने तीन बार प्रतिज्ञा कराने के बाद कहा, तू अपने बेटे को बुला, मैं उसकी पीठ पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा। वृद्धा के पैरों तले धरती खिसक गई, परंतु वह प्रति प्रतिज्ञाबद्ध थी। उसने मंगलिया को बुलाकर साधु के सुपर्द कर दिया, मगर साधु रूपी हनुमान जी ऐसे ही मानने वाले ना थे। उन्होंने वृद्धा के हाथों से ही मंगलिया को पेट के बल लिटवाया और उसकी पीठ पर आग जलवाई। आग जलाकर दुखी मन से वृद्धा अपने घर के अंदर चली गई। इधर भोजन बनाकर साधु ने वृद्धा को बुलाकर कहा कि मंगलिया को पुकारो ताकि वह भी आकर भोजन का भोग लगा ले। इस पर वृद्धा बहते हुए आंसुओं को पोंछकर बोली, उसका नाम लेकर मुझे और कष्ट ना पहुंचाओ। लेकिन जब साधु नहीं माने तो वृद्धा ने मंगलिया को आवाज़ लगाई। पुकारने की देर थी कि मंगलिया दौड़ा दौड़ा आ पहुंचा। मंगलिया को जीवित देख वृद्धा को सुखद आश्चर्य हुआ। वह साधु के चरणों में गिर पड़ी। साधु अपने वास्तविक रूप में प्रकट हुए। हनुमान जी को अपने घर में देख वृद्धा का जीवन सफल हो गया। सूत जी बोले कि मंगल प्रदोष व्रत से शंकर और पार्वती जी इसी तरह भक्तों को साक्षात दर्शन देकर कृतार्थ करें, क्योंकि हनुमान जी भी शंकर जी का ही रुद्र रूप है। इसीलिए प्रदोष व्रत में यानी भौम प्रदोष व्रत के दिन शंकर पार्वती जी का पूजन करने के साथ साथ हनुमान जी का पूजन अवश्य करना चाहिए। इससे संतान की दीर्घायु होती है और सभी सुखों की प्राप्ति होती है। अगर कर्जा है तो कर्जे से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, व्रत कथा सुनने के बाद हनुमान जी और शंकर जी की आरती अवश्य करनी चाहिए और उनको भोग अवश्य लगाना चाहिए और भोग को सभी वहाँ पर उपस्थित जनों में अवश्य ही वितरित करें। देखना, इस प्रकार अगर आप पूजन करते हैं तो निश्चित ही आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। बोलो गौरी शंकर भगवान की जय।